हाई, विंट्स मैथ, हिकमर्स भी मैस भईयमिये, विलकम अगें टु दे वल्ड आफ मैस भईयमिये तो आपके सामने द आर्किटेक्ट सबसे अच्छा मैस का कोश्चन रखा हुआ है और बहुत सारी लर्निंग्स हैं इस कोश्चन के अलावा भी तो मैं आपसे चालता हूँ कि आप वीडियो कीजिए पॉज और इस कोश्चन को कीजिए सौल आप दैन मैं बताऊंगा कि मैंने इसका नाम द आर्किटेक्ट क्यों रखा तो आई हूप आपने वीडियो पॉज किया होगा, कोश्चन को सौल किया होगा तो हम discuss करने है समविधान, अगर मैं actual constitution की बात करूँ तो the architect का मतलब कौन है, constitution के actual the chief architect कौन है किसे कहा जाता है तो मैं यह पता है, यह सबको पता है उन्हें बोला जाता है BR Ambedkar, उन्होंने ही सबकुछ new रखा था, सबकुछ और को काम को वराया था तो जब भी constitution की बात होती है तो बाबा साहब वहीम राव मेटकर की बात होती है जब भी match की बात होती है तो रामानुजन की बात होती है इस question को solve करना बहुत टफ है अगर आपको रामानुजन number डाइस taxi cab number के बारे में पता नहीं है तो रामानुजन number 1729 वो सबसे छोटा number है national numbers के series में जो किसी दो national numbers के cube के रूप में लिखा जा सकता है ये मुझे है पता है और ये सब को पता है अगर आपको ये नहीं पता है तो question को solve करना बहुत टफ होगा तो अगर आप दो cube के रूप में लिखना चाहते हो numbers को तो तो 179 है summation आ और होता है कि आपका 12 cube plus 1 cube is equal to 1729 तो हमें पता है इसका answer बट क्या आज की learning यहीं पर रूखेगी अब बोच सकते हों कि ये तो जिसको पता होगा उसको पता होगा तो हाँ जिसे पता है उसे ही पता है नहीं तो आप हो सकता है कि exam में questions solve नहीं कर पाओ बट यह सारे questions exam में दे देखना अगले question को गौह सा देखना दूनों में अंतर खोजना और उस question को solve करने की कोशिश करना तो यह रहा हम लोगों का आज next learning question को पढ़िए दूनों question में अंतर खोजिया और answer बताईगी answer क्या है I hope आपने question पढ़के video pause किया होगा and इसमें और उसमें अंतर क्या है इसम तो सबसे छोटा natural number जो किसी दो cube के summation के रूप में लिखा जा सकता है पे यह question है और वो है 91 यह होता क्या है यह 3 cube प्लस 4 cube 91 होता है and 6 cube and minus 5 cube भी 91 होता है so 91 is the smallest number which could be written as sum of 2 different cubes different cubes का मतलब हम negative भी काम कर सकते है and here the sum of digits is nothing but 10 तो आपको 1729 के बार में बहुत कुछ पता होनी चाहिए मैं कुछ information आज आपको all दूँगा आपको 91 के बार में भी पता होना चाहिए because अगर यह सब question दिखे और यह well known concept है तो आप question को इस जाम में solve कर सकते है चलिए मैं आपको M. Fujiwara क्या आपने M. Fujiwara के बार में सुना है M. Fujiwara भी बहुत famous mathematician थे चलिए मैं इनके बारे में बहुत ज़्यादा डीप में नहीं बताऊंगा बट आपको कुछ बाते बताने है M. Fujiwara ने यह find किया था कि पूरी mathematical inverse में अभी तक जितने भी numbers है ऐसे चारी numbers है जिसमें special characteristics होता है वह special क्या है अगर आप sum of digits के digit को उल्टा कर दिए पिचला अकले number है और multiply कर दिए तो numbers आते हैं नहीं समझ में आजा sum of digits कितने है sum of digits 9 है अकला number है मैं इसको आगे पीचे लिख दू 9 ही होगा तो 81 दिखता है अगर sum of digits को reverse करके मैं multiply कर दूँ तो number मिलता है जैसे आप इसक कर दो तो यह आपको 1458 देते हैं बहुत important numbers है आपसे question पूछा जा सकता है sum of digits and the reverse of sum of digits is the number तो कितने number possible है चार number possible है 1729 is also the same number add करो आप this one is 19 and 91 this one is 1729 तो 1729 के दो special properties आपको आज पता चल गए एक ये दो cube के summation के रूप में लिखा जा सकता है और this one is Fujiwara once number Fujiwara का number भी इसे मानते है हम लोग क्यों क्योंकि अगर आप sum of digits को मताबसे बोच सकता है question क्या होगा we have sum of digits and the product of sum of digits is the number तो आप number बताएए क्या है तो आपको ये सारी बाते पता होनी चाहिए and I hope आपने pen and paper निकाला होगा questions को note किये होगे सारी knowledge note की होगी और revise करते रहते होगे आप संडे संडे अपने time पे या नहीं तो इसे आप save कर लो अपने YouTube में प्लेइलिस्ट में and या screenshot ले लिजिए आप हमेसा अच्छा करते रहेगा मुझे को पता है and मैं आपसे चाहता हूँ कि सम्विधान के साथ बने रहेए revise करते रहेए मैं बहुत सार अच्छे concept भी आपके साथ लेता हूँगा और sell करूँगा और हम लोग सीखते रहेंगे और सिखाते रहेंगे God bless you, happy learning and bye bye